हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में भी आप सड़सठवीं बीपीएससी और Cdpo के लिए थर्टी क्वेश्चन देखने वाले हो। हर एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। उसके बारे में एक्स्ट्रा फैक्ट हर बार की तरह बताया जा रहा है इस वाले क्लास में भी, उसे भी ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। सबसे पहला सवाल है, आपको बताना है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम एवं द्वितीय सत्याग्रही के जोड़े का चयन करना है। देखिए ऑप्शन नंबर, फ्रेंड्स अगर आपको टाइम चाहिए होगा तो आप वीडियो को रोक लिया करिएगा और कोशिश करिए 24 प्लस मार्क्स यहाँ पे सही करने का। 24 प्लस क्वेश्चन अगर सही होता है तो समझिएगा आपकी तैयारी अच्छे से हो चुकी है, नहीं तो अभी आपको और तैयारी की ज़रूरत है, अच्छे से करिए, अभी एग्जाम में टाइम है। देखिए ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा सही जवाब, विनोबा भावे और जवाहरलाल नेहरू। समझेंगे प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे? विनोबा भावे। समझिएगा मार्च 1940 का जो कांग्रेस का जो रामगढ़ वाला अधिवेशन हुआ था उसमें व्यक्तिगत सत्याग्रह के दूसरे सत्याग्रही अगर पूछ ले आपसे तो जवाहरलाल नेहरू जी चुने गए थे। ठीक है, 1940 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार की जो युद्ध नीति थी उसके खिलाफ महात्मा गांधी के द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह चालू किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, विनोबा भावे और जवाहरलाल नेहरू पहले और दूसरे सत्याग्रही थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास लिखने वाले आधिकारिक इतिहासकार कौन थे? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, पट्टाभी सीतारमैया सही जवाब है। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से कौन एक उग्र विचारधारा के समर्थक माने जाते हैं? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिपिन चंद्र पाल। आपको पता ही होना चाहिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में लाल बाल और पाल का जो ये मतलब तिगड़ी था ये काफ़ी ज़्यादा फेमस रहा था, गरम दल से ये संबंधित थे। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बताना है कि इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक की रचना किसने की? देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की यह एक फेमस बुक है। अगर यह पूछ ले आपसे कि यह लिखा कब गया था, 1946 में ये लिखा गया था। ठीक है, भारत के राष्ट्रपति पद पर रहते हुए उन्होंने बापू के कदमों पर लिखा था। ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में ये फेमस, बहुत फेमस बुक है, बापू के कदमों में उन्नीस सौ चौवन में लिखा गया था। किसके द्वारा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। ये उन्हीं की रचना है, बापू के कदमों में। एग्जाम में पहले पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म है जो सही सुमेलित है।
देखिए मौलाना जो आज़ाद हैं, अल हिलाल, ये बिल्कुल सही मैच किया हुआ है, ठीक है। अल हिलाल किसके? मौलाना आज़ाद यानी कि आज़ाद के द्वारा ये प्रकाशन किया गया था, ठीक है। यंग इंडिया और यहाँ पे आप देख रहे हैं यंग इंडिया, यंग इंडिया और हरिजन पत्रिका जो है, यहाँ पे हरिजन भी लिख दे रहे हैं, देखिएगा हरिजन, ये दोनों किसके द्वारा? ये महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया था। कौन सा? यंग इंडिया और हरिजन, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कॉमरेड, कॉमरेड किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका जो प्रकाशन है ये मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा किया गया था, ठीक है। मोहम्मद अली के द्वारा ये किया गया था। कौन सा? कॉमरेड, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो कॉमनवील है ये किसके द्वारा किया गया था? तो एनी बेसेंट का ये अखबार था, ठीक है। जैसे यहाँ ऑप्शन नंबर बी आप देख पा रहे हैं, कॉमनवील जो है ये किसका? एनी बेसेंट के द्वारा ये प्रकाशित किया जाने वाला एक अखबार था, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि चित्तौड़गढ़ का कीर्ति स्तंभ किस शासक के शासनकाल में निर्मित हुआ था, बताना है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही, राणा कुंभा। समझिएगा, राजस्थान में चित्तौड़गढ़ का जो कीर्ति स्तंभ है वो राणा कुंभा के शासनकाल में हुआ, मतलब उसका निर्माण हुआ था। अब एक है कि किस क्यों निर्माण हुआ था, तो समझ लीजिए मालवा विजय करने के बाद, मालवा पर जीत करने जीत मतलब जीतने के बाद इसी के खुशी में, ठीक है, कीर्ति स्तंभ का क्या हुआ था कि ये कीर्ति स्तंभ राणा कुंभा के द्वारा उस मतलब मालवा विजय के उपलक्ष्य में जीतने की खुशी में निर्माण किया गया था। राणा कुंभा जो है वो कहाँ के, तो मेवाड़ के राजा थे। अगर ये पूछ ले कि ये कहाँ के राजा थे तो आपको ध्यान रखना है कि मेवाड़ के राजा थे और इनका ये 1433 से लेकर अड़सठ तक, 1468 तक ये क्या थे, वहाँ के राजा बने बने रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि प्रतीक मुद्रा का चलन किस मध्यकालीन शासन शासक ने आरंभ किया। ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा, ठीक है। देखिए प्रतीक मुद्रा का जो चलन है, यानी कि अर्थात यानी कह सकते हैं आपकी कागजी मुद्रा का जो सबसे पहले प्रचलन हुआ था वो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा ही किया गया था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बारह मासा की रचना किसने की थी? बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा बारह मासा की रचना की गई थी। जायसी का जो एक और मतलब प्रसिद्ध रचना है वो पद्मावत है, पद्मावत का ही बारह मासा हिस्सा है, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कह रहा है कि किसका विरोध समाज सुधारक राजा राममोहन राय ने नहीं किया था। सवाल को समझ लीजिएगा।
ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। पाश्चात्य जो शिक्षा था वो राजा राम मोहन राय ने <clears throat> बाल विवाह हो गया, मूर्ति पूजा हो गया और सती प्रथा है, इन सब का विरोध किया था, ठीक है। बट यहाँ पे जो दिया हुआ है कि शिक्षा के क्षेत्र में ये पाश्चात्य शिक्षा का विरोध उन्होंने नहीं किया था। आपको पता होना चाहिए कि उन्हें भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किस आंदोलन के दौरान किसानों ने प्रभु एवं खुदा के नाम पर शपथ ली कि वे लगान नहीं देंगे? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। बारदोली सत्याग्रह में समझेंगे, बारदोली सत्याग्रह के जो दौरान था किसान की एक बैठक हुआ था, उसी के दौरान यह प्रस्ताव पास कर दिया गया था कि सरकार किसी भी जब तक ये निष्पक्ष जांच कमेटी का गठन नहीं करेगी तब तक लगान नहीं दिया जाएगा। किसानों ने प्रभु और खुदा के नाम पर लगान नहीं देने का शपथ लिया था। इसके बाद ये गीता का, कुरान का पाठ वगैरह स्टार्ट हो गया था, ठीक है। एक बात और समझ लेंगे कि बारदोली सत्याग्रह से ही सरदार पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी, ठीक है। सरदार की उपाधि पटेल साहब को कब? इसी के बारदौली सत्याग्रह के बाद ही दिया गया था, ठीक है। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ये भी चीज़ पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि बताना है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है। देखिए 2011 से, कब से? 2011 से 25 जनवरी को ऑप्शन नंबर बी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है अगर ये पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए कि 25 जनवरी 1950 से ही, 50 को ही ये आ, निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था। कब? 25 जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था। इसी वजह से 2000 सन 2011 ईस्वी से 25 जनवरी को मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। नंबर 12 है, भारत के संविधान के स्रोत में निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे वीडियो को चाहिएगा तो रोक लीजिएगा। ऑप्शन नंबर देखिए डी हो जाएगा आयरलैंड। क्या था समझेंगे। आयरलैंड से यहाँ पे जो मौलिक कर्तव्य है इसके बारे में समझिए कि <clears throat> आयरलैंड के संविधान से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को लिया गया है। आयरलैंड से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को लिया गया है। अगर पूछता है कि मौलिक कर्तव्य तो सोवियत संघ से, मौलिक कर्तव्य को सोवियत संघ से और ये जो आपका है दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन लिया गया है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि भारत शासन जो शासन जो अधिनियम 1935 आया था उसे ही संविधान का मूल स्रोत के रूप में भी आप जानते हैं, ठीक है। तो आयरलैंड यहाँ पे ना होकर मौलिक कर्तव्य अगर पूछता है आपसे ये कहाँ से लिया गया तो सोवियत संघ से, ठीक है, सोवियत संघ से लिया गया था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया? ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह। समझिएगा, न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह ने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में दो बार पदभार संभाला था, ठीक है, और वे भारत के भारत के नंबर सिक्स नंबर के उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति ने एकमात्र मामले में अपनी पॉकेट वीटो शक्ति का प्रयोग किया, वह था, कौन सा था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भारत डाकघर संशोधन जो ये विधेयक था वर्ष उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है, उस वक्त के जो राष्ट्रपति थे ज्ञानी जैल सिंह, उन्होंने मतलब ये जो है पॉकेट वीटो होता है उसका प्रयोग कर डाकघर संशोधन विधेयक को, मतलब डाकघर संशोधन विधेयक के लिए किया था, ठीक है, कब? उन्नीस सौ छियासी में, 1986 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग का गठन किया जाता है प्रत्येक कितने वर्ष पर? आपके अनुच्छेद 280 के अकॉर्डिंग, ठीक है, राष्ट्रपति प्रत्येक पाँचवें वर्ष, ऑप्शन नंबर सी, पाँचवें वर्ष के वित्त आयोग में मतलब वित्त आयोग का गठन करते हैं। भारत में पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट को ही संसद ने भी स्वीकार किया है, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि परंपरागत कृषि विकास योजना को कब शुरू किया गया? फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने प्लेलिस्ट में आकर नहीं देखा तो एक बार चेक कर लीजिएगा, काफ़ी सारा Practice Set अपलोड किया जा चुका है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब 2015 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है आपको कि वस्तु एवं सेवा कर, जिसे आप जीएसटी के नाम से जानते हैं, के संबंध में असत्य कथन को चिन्हित कीजिए। देखिए नंबर ए में है, 1 जुलाई 2021 को जीएसटी के 4 वर्ष पूरे हुए। आपको सोचना है ये सही है या गलत है। सेकंड पे है, जीएसटी को अनेक अप्रत्यक्ष, जीएसटी में अनेक अप्रत्यक्ष करों को समाहित किया गया है। थर्ड है कि जीएसटी के अंतर्गत 5%, 12%, 18% और 26% की दर है। नेक्स्ट है, जीएसटी परिषद जीएसटी की दर निर्धारित करती है। क्या जवाब आपका सही होना चाहिए यहाँ पे आप देख लीजिए। अब देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा जो गलत है। इसमें 5%, 12%, 18% तो है, ठीक है, समझेंगे यहाँ पे जो 26% है आपका ये गलत हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे क्या होना चाहिए, 26 की जगह होता है कितना, 28% का दर होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि ये कथन असत्य है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि वर्ष 2020-21 में भारत का कृषि निर्यात 41.8 अरब डॉलर हो गया। समझिएगा, वर्ष 2020-21 में भारत का कृषि निर्यात कितना, 41.8 अरब डॉलर हो गया। बताना है कि 2020-21, 2019-20 की तुलना में ये कितनी वृद्धि हुई है, कितना परसेंट का वृद्धि हुआ है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही जवाब, 18% का वृद्धि हुआ है। थोड़ा सा और इसके बारे में समझ लीजिएगा। भारत से निर्यात जो किया जाता है, कुछ प्रमुख जो कृषि उत्पाद है जिसमें उसमें कौन कौन सा होता है देखिएगा। जैसे बासमती चावल है, भैंस का मांस, मसाला, गैर बासमती चावल हो गया, कच्चा कपास है, खल्ली होता है, चीनी है, फिर तेल होता है उसका अरंडी का तेल है, फिर जैसे चाय है, ये सारे शामिल होते हैं। और यहाँ पे जान लीजिए कि विश्व कृषि निर्यात में जो ना भारत है, भारत के कृषि निर्यात की जो हिस्सेदारी है, अगर ये पूछ ले आपसे कितना परसेंट है, तो ढाई परसेंट आपको ध्यान रखना है। ढाई परसेंट से ज़्यादा ही है, मतलब ढाई परसेंट आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन अगर देगा तो ढाई, ढाई परसेंट ही आपका यहाँ पे देगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि इनमें से नवीन, नवीनतम रॉक सिस्टम कौन है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गोंडवाना। गोंडवाना रॉक सिस्टम सबसे नवीनतम है। और ये ये जान लीजिए कि जैसे भारत का जो लगभग 98 परसेंट, 98% कोयला क्षेत्र है वो गोंडवाना क्षेत्र में ही है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट है, भारत की वैसी नदी जो हिमालय की सभी श्रृंखला को काटती है, उस नदी का आपको नाम बताना है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा सही जवाब, सतलज। समझेंगे, सतलज नदी जो है ये हिमाद्री हो गया, मध्य हिमालय है और शिवालिक श्रेणी है, इन सभी को काटती हुई कहाँ पर, किस नदी में, तो सिंधु नदी में जाके ये क्या होता है, मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि riding free my Olympic journey पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा सही जवाब, डी होगा, इम्तियाज अनीस के द्वारा। Riding free my Olympic journey पुस्तक जो है ये इम्तियाज अनीस के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। और यहाँ पे जैसे अभिनव बिंद्रा दिया हुआ, इनका भी एक है जो मतलब एक, एक बुक है, उसका नाम है a shot, a shot at history करके है, काफ़ी फेमस है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अभिनव बिंद्रा के द्वारा ये लिखी गई पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो पैरालंपिक 2020 में कुल कितने खेल शामिल थे, ये आपको बताना है। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में कुल कितने खेल शामिल थे, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे हो जाएगा बी सही जवाब, टोटल 22 खेल था, ठीक है, कितना 22 खेल था। भारत की ओर से अगर पूछ ले तो कुल टोटल कितना खिलाड़ी ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भाग लिया था, तो ये भी आप जान लीजिए चौवन था, ठीक है, चौवन खिलाड़ी भारत की ओर से थे, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
बताना है कि नौरा अलमतरौसी किस देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनेंगी? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, संयुक्त अरब अमीरात की बनेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई भंडारण लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब, बिहार बना है, ठीक है। देखिए, बिहार राज्य भंडारण निगम के गोदाम में जो खाली जगह और रेंट वगैरह का जो ये जानकारी होता है वो अब ऑनलाइन उपलब्ध हो सक, हो सकेगा। इसके लिए किसने ये स्टार्ट किया है, ई भंडारण लागू किया है तो बिहार ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्राम उजाला योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में दस रुपये में एलईडी बल्ब जो है वो प्रदान किया जाएगा। बताना है कि इसकी शुरुआत बिहार के किस जिला से हुई है। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा आरा से, यानी कि भोजपुर जिला से। देखिए, ग्राम उजाला योजना की जो शुरुआत है वो केंद्रीय ऊर्जा राज्य मंत्री कौन है, नाम तो आप जान ही लीजिए, पूछ सकता है, आर के आर के सिंह हैं, ठीक है। इनके ही द्वारा, ठीक है, आरंभ किया गया था। इस योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों को दस रुपया में एलईडी बल्ब प्रदान किया जाएगा और सबसे पहले चरण की शुरुआत बिहार के भोजपुर जिले से की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कशेरुक रज्जु में में से कितनी जोड़ियां तंत्रिका निकलती है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इकतीस जोड़ियां तंत्रिका तंत्र, जो तंत्रिका होता है वो निकलती है, जिन्हें आप स्पाइनल तंत्रिका कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पाइनल तंत्रिका कहते हैं, ठीक है। तंत्रिकाएं जो है हाथ पैर के ये पेशियां हो गया, त्वचा की ग्रंथियां हो गया, श्रवण ज्ञान ये ज्ञानेंद्रियां हैं, इन सभी को मेरु रज्जु से जोड़ती है, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर के तापक्रम के संबंध में सही कथन चुनना है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, किसी भी मौसम में शरीर के तापमान पर कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। समझेंगे कि मनी ये जो मानव शरीर का जो तापक्रम है वो नॉर्मली कितना होता है, अगर पूछे तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। या फिर अगर सेल्सियस में पूछ ले तो 37 डिग्री सेल्सियस में होता है। भले ही कितना ही सर्दी या गर्मी क्यों ना हो, शरीर का तापमान 98.6 फ़ारेनहाइट ही रहता है, ध्यान रखिएगा इस बात का। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि निर्वात में गमन करने वाली तरंग है, कौन सी तरंग है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, विद्युत चुंबकीय तरंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस दाब पर संग्रहित किया जाता है?
ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, उच्च दाब पर। देखिए सी ओ टू को जो है उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है। जब वायुमंडलीय दाब को आ, माप का एक जो है एटमॉस्फेयर हो, मतलब एक माप का माप एक एटमॉस्फेयर हो, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड द्रव अवस्था में आए बिना सीधे गैस में भी परिवर्तित, गैस में ही परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। इसी कारण से ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ भी कहा जाता है। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, कृषि में प्रयुक्त यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा निम्नलिखित में से कितनी होती है? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, 46% आपका सही जवाब हो जाएगा। ध्यान रखिएगा कि नाइट्रोजन की मात्रा कितना, ये 46 का ही, आ, मतलब, आ, 46 47% के आसपास होता है, ठीक है। यूरिया में नाइट्रोजन के दो एमाइड भी होते हैं, समूह पाए जाते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ bpsc 67th और Cdpo जो आपका 2022 में भी दोनों एग्जाम होना है, इसके लिए आपने टॉप 30 क्वेश्चन देखा, जिसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताया गया था। आशा करता हूँ क्लास देखकर आपको अच्छा लगा होगा, कुछ जानने को आज नया कुछ जानने को मिला होगा। अगर आपको कुछ भी हेल्प मिला हो तो आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बने रहिएगा ABC academy के साथ। और भी काफ़ी सारा Practice Set सड़सठवीं bpsc Cdpo के लिए भी आएगा, काफ़ी सारा Practice Set आ चुका है, तो आप एक बार ज़रूर प्ले लिस्ट में आकर चेक कर लीजिएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिए ABC academy के साथ, अपना प्यार देते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।